हलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे मैं हर्पी बटेल बात करूँगा आप से सुड़ी में सामाजी करण चैप्टर पर आदारित महत्पोन प्रश्णों की और ये हमारा पहला पाट है और आपको पता ही है कि हम लोग पहले थेवरी पढ़ते हैं फिर उसके बाद उसके प्रश्णों को करते हैं तो हमारा जो सामाजी करण का चैप्टर है वो कंप्लीट हो चिका है तो आज हम लोग पढ़ेंगे इसके 25 प्रश्णों को और ये जो प्रश्ण है ये 2011 से 2019 तक जो भी टेट और सीटेट के एक्जाम होए हैं सभी एक्जामों ये पूछे गए हैं अगर आप चैनल पर पहली बार हैं पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजएगा बेल आइकन दबा दिजएगा जिसे के आपको नई वीडियो इसके नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे तो सुरू करते हैं आज के अपने पृष्णों को पहला पृष्ण वारा सिच्छा के संधर्म में सामाजी करण का तात्पर है अपने सामाजिक मांदंड बनाना समाज में बड़ों का समान करना सामाजिक वातावड में अनुकूलन और समयोजन सामाजिक मांदंडों का सदेव अनुपालन करना तो सिच्छा के संदर्म में सामाजिक अन का तात्पर है सामाजिक वातावण में अनकूलन और समायोजन करना ठीक है? C आपसन आपका सही होगा तो दिखी आप सोच रहे होगे कि D आपसन के उनुपालन करना तो जरूरी नहीं है कि जो समाज में जो चीजे प्रसलित हैं वो सही हो ठीक है? तो हम हर चीज, हर मांदंडों को नहीं मान सकते हैं तो इसलिए सामाजिक अन का तात्पर है सामाजिक वातावण में अनकूलन और समायोजन आपका C आपसन सही होगा अगला प्रशने छोठे सिच्छार्थियों को कच्छा कच्छ में समवयसकों के साथ अन्ताहक्रिया करने के लिए प्रसाहित करना चाहिए जिससे वे एक दूसरों से प्रशनों के उत्तर सीख सकें पाठिकरम को बहुत जल्दी पूरा किया जा सकें वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौसल सीखें सिच्छा कच्छा कच्छ को बेहतर तरीके से नियंत्रित कर सकें तो इसका उप्षन आपका सी सही होगा वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौसल सीख सकें छोटे से चार्तिओं को कच्छा कच्छ में सम वयसकों के साथ अंतअक्रिया करने के लिए प्रोसाइथ करना चेए जिससे की वो सामाजिक कौसल सेख सके अगला प्रस्ण है बहुत ही अच्छा प्रस्ण है एक्जाम में पूछा जा सकता है पूछा भी गया है ये प्रश्ण निमलिकित में से कौन सा सामाजी अगर का सोचलाजेशन का निस्क्री साधन है या निस्क्री एजनसी है परिवार सारवजनिक पुस्तकाले इको कलब स्वास्त कलब देखिए निस्क्री साधन जो है वो आपका है सारवजनिक पुस्तकाले क्योंकि ये ऐसा साधन है जिसमें हम इसमें प्रत्यक्ष रूप से किताबों से जुड़े हुए होते हैं हम उनसे प्रस्ण नहीं कर सकते हैं ना ही वो जवाब देती हैं हमारी जो किताबे होती हैं तो निस्करी एजनसी आपका सारवजनिक पुष्टकाले बाकी परिवार, एको कलब, स्वास्थ कलब आप इसमें रहते हैं परिवार में रहते हैं तो आप अपने पैरेंट्स भाई बहन से बाते करते हैं ठीक है डारेक्टेली जुड़े हुए हैं उनसे जो भी पूशना चाहते हैं आप पूश लेते हैं उनसे और इको कलम में स्वास्त कलम में आप जाते हैं वहां लोगों सो मिलते हैं डारेक्टेली और प्रशन करते हैं तो आपको उनके उत्तर मिल जाते ह यह उसे में निभाला हैं व्हाले में गया day में आपका जवाब नहीं देती हैं थे तो नित रिष्क्रिय साधन है यह सद्गार क्रेंब तान व्हाले को इंद्धार neriskt 5 आप तथा अपैच्छाओं को अर्जित करने की घुलने मिलने तथा समयोजन की एक समाज की संसक्रत की आलोचना करना सीखने की मित्रों के साथ सामाजिक बनने की तो सामाजी करने की जो प्रासेस होती है सोसलाई हैसन की जो प्रक्रिया होती है इसमें यह होता है कि जो बच्चा है या विक्ति है उस समाज में जो मुल्ली प्रचलित हैं विस्वास प्रचलित हैं और जो अपय च्छाएं होती हैं उनको और जित करने से होता है ठीक है तो आपका आपसन पहला सही होगा ठीक है इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखेगा अगला प्रशन है निमल्खित में से कौन सा बच्चो के सामाजी करण को प्रगत सील माडल के संदर में सही नहीं है समूह कार में सक्री, सहवागिता तथा सामाजिक कौसलों को सीखना बच्चे विद्याले में बताई गई बातों को सुईकार करते हैं चाहे उनकी सामाजिक प्रश्टभूम कुछ भी हो कच्छा में पुर्जातंत्र के लिए इस्थान होना चाहिए सामाजी करण सामाजिक नियमों का अधिकरहन है तो बच्चों के सामाजी करण को प्रगत सील माडल के संधर में कौन सा कथन सही नहीं है तो आपका दूसरा आप्सन बच्चे विद्याले में बताई गई बातों को सुईकार करते हैं चाहे उनका सामाजिक प्रष्ट भूम कुछ भी हो तो जो अगर बच्चों का सामाजिक प्रष्ट भूम कुछ और है और आप उसके उल्टा कुछ बताएंगे तो बच्चे उस चीज को सुईकार नहीं करेंगे ठीक है तो आपका B आपसन जो है ये सही नहीं होगा ठीक है बाकी सभी सही है जैसे समुह कार में सक्री सहवागता तथा सामाजिक कौसलों को सीखना ये सही है ठीक है कच्चा में प्रजातनत्र का इस्थान होना बिल्कुल सही है सामाजिक करण सामाजिक नीमों का अधिकरण है बिल्कुल सही है बाकि आपका B आप्सन जे है वो सही नहीं है अगला है निवलिकित में से कौन प्रारंबिक बाल्ले आवस्था अवदि के दोरान उन भूमिकाओं एवं विवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समुह में स्विकार हैं भाई बहन एवं अध्यापक, अध्यापक और साथी, साथी और माता पिता एवं भाई बहन तो आपका आप्सन से होगा D, माता पिता और भाई बहन प्रश्ण क्या है देख लेते हैं एक बार प्रारंबिक बाल्या अवस्था अवध के दोरान उन भूमिकाओं एम वेवारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं कौन प्रदान करता है सबसे पहले तो माता पिता और भाई बहन जो हैं सबसे पहले वही हम से जुड़ते हैं यानि हम सबसे पहले परिवार से ही जुड़ते हैं तो माता पिता भाई बहन ही हमें विवहारों के बारे में और सामाजिक भूमेकाओं के बारे में जानकारी परिवार जो है आपका वो प्राथमिक सामाजी करण का साधन होता है क्योंकि बच्चा जब जन्म लेता है तो ऐसा तो है नहीं कि वो सीधे समाज में चला जाता है सबसे पहले अपने पैरेंट्स के पास जाता है तो परिवार जो है वो सामाजी करण का प्रमुक कारक है बच्चे का सामाजी विकास वास्तों में कब प्रादम होता है विद्याले पूर वस्था में, सैसा वस्था में, पूर बाल्य वस्था में या उत्तर बाल्य वस्था में तो बच्चे का सामाजी करण यह कब शुरू होता है तो सामाजिक विकास वास्तों में उत्तर बाल्य आवस्था में प्रादम होता है और सामानित है उत्तर बाल्य आवस्था की जवध होती है नो से बारा वर्स की होती है ठीक है इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखेगा पूर बाल्य वस्ता जो है 6 से 9 वर्स की वस्ता मानी जाती है ठीक है लेकिन कुछ ऐसे मनोविज्यानिक है जो कहते हैं कि 3 से 6 वर्स की वस्ता होती है वो पूर बाल्य वस्ता होती है ठीक है इस दीज को आप लोग ध्यान नखेगा तो सामाजी विकास की जो प्रासेस है वो अच्छी तरीके से वास्तों में प्राड़म होती है उत्तर बाल्ले वस्था में अगला है सबसे अधिक गहन और जटिल सामाजी करण होता है पूर बाल्ले वस्था में प्रोड़ा वस्था के दोरान व्यक्ति के पूरे जीवन में या किसोरा वस्था के दोरान तो सोशलाजेसन की जो सबसे कठिन प्रासेस होती है वो किसोरा वस्था के दोरान होती है क्योंकि बच्चा इसमें जो है काफी कन्फिज रहता है कि उसको समाज में क्या करना है किस तरीके से वो अपनी भूमिका समाज में निभा सकता है ठीक है उसको किस प्रकार से कार करना है जिससे वो अपनी पहचान बना सके ठीक है तो इन सब चीजों के प्रश्णों को लेकर जो है वो काफी परिसान होता है तो सबसे अधिक गहन जटल जो प्रासेस होती है सामाजी करण की वो किसोरा उस्था के दोरान होती है विद्याले और सामाजी करण के बारे में निमलिकित में से कौन सा कथन सत्य है विद्याले सामाजी करण का पहला प्रमुक कारक है नहीं पहला प्रमुक कारक तो आपका family होता है परिवार होता है विद्याले सामाजी करण का महत्वण कारक है सामाजी करण में विद्याले की कोई भूमिका नहीं होती है तो होती है सामाजी कण में विद्याले की बहुत थोड़ी भूमिका होती है बहुत थोड़ी भूमिका नहीं होती है योकि जैसे ही बच्चा छे वर्ष का हो जाता है तो वो विद्याले में ही रहता है तो ऐसा नहीं है तो आपका B option से विद्याले सामाजी कण का एक महत्तपूर्ण कारक अगला प्रश्चन यह मानवी मुल्यों जो प्रकत में सार्वत्रिक हैं जो मानवी मुल्य हैं यानि LHban values जो हैं वो प्रकत में हर जगह हैं कि विकास का अर्थ है मतारोपन अंगीकरण अनुकरण या अभिव्यक्ति तो इसका अर्थ है अंगीकरण यानि प्रकति में हर जगह मानवी मुली विद्वान है और उनको क्या करना है उनको अपने अंदर अंगी करत करना है अंगी करन करना है विद्यार्थी को विद्याले में खेलना क्यों उचित है या उनके सारीरिक विकास से ससक्त बनाता है या सिच्छकों के लिए काम आसान कर करेगा या सभय विताने में सहिअ होगा या सहयोग ध्यु संतुलन का विकास करेगा नए 25 साहधन आप और संतुलन कि तरो समझेंगे और ऑकर हो कि परिवार एक साधन है कैसा अनुप्चारिक सिठ्फा का गैर अप्चारिक सिठ्फा का दूरत विंध आप रर राट लीजेगा बच्चे के सामाजी विकास में किसका महत होता है खेल का बाल साइत का दिन चर्जाएगा संचार माद्यम का तो सबसे ज्यादा किसका होता है गेम्स का तो आपका पहला आपस्ट जो है सही होगा देगीजिए ऐसे प्रस्ण है जो एक्जाम में पूछे गए हैं और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है कि यह जो प्रस्ण है यह सीटेट 2011 से सीटेट 2019 तक जो हुए है प्रस्ण उनसे प्रस्ण लिये गए हैं तो बहुत ही हैं देखते हैं प्रस्ण को जन संचार माध्यम सामाजी करण का एक महत्पूण माध्यम बन्ता जा रहा है नीचे दिएगे कठ़नों में सबसे उप्यूक्त कफन काों सा है संचाल माध्यम पदार्तों के विज्ज्यापन और विक्रे के लिए एक अच्छा माध्यम है सब्सक्राइब केवल विग्यापन और विक्रे के लिए अच्छा माध्यम ऐसा नहीं है जन संचार माध्यम की पहुंच बढ़ रही है जन संचार माध्यम अवरत्यां मूले और विश्वासों को प्रभावित करता है बिल्कुल सफी यही आफ्षन आपका सई होगा बच्चे स संचार माध्यमों के साथ प्रत्य शुरूप से अंता नहीं कर सकते कर नहीं कर नहीं सकते वो तो वहांको पता है लेकिन सबसे सही आपका आपसन इसमें जो है सी सही होगा जन संचार माध्यमों की पहुँच बढ़ रही है और जन संचार माध्यम अवरतियां मूले और विश्वासों को परभावित करते हैं ठीक है सी आपसन आपका सही होगा एक प्रक्रिया जिसके माध्यम से मानव सिस समाज के सक्री सदस्य के रूप में निस्पादन करने के लिए आवस्यक कौसलो का अरजन प्रारम करता है कौन सी प्रासेस होती है यह होगी सामाजी गण की कौन सा कथणुचित है। विकास जन्म के साथ प्रार्म होता इर समाप होता है। विकास एकल प क्रक्रिया weiß नहीं। विखास की जो प्रासेस होती है उसके बहुत से आयाम होती है, जैसे मांसी विकास, शारी री विकास, बहुती विकास, सफकर्टिक संदर्व विकास के us में महतोबूड भूंका काutar coffee करते हैं यही आप सुषिल कल्चर फेवडिवीड किये एक हमें कि 입니다 केंद्री मादमिक सिच्छा बोट cbsc द्वारा अपनाए प्रकत सील सिच्छा के प्रतिमान में बच्चों का सामाजिक आजतों प्रकत का त्याग करें तता सीखें कि किस प्रकार अच्छी सिर्णिया पाई जा सकती हैं वे सामोहिक कार्व में सक्री भागिदारिता का निरवान करें, तसा सामाजी कोशल सीखें, वे भीना प्रशन उठाई सामाज के नियम, वी नियमों का अनुपालन करने के लिए तयार हो सकें। किसी भी प्रकार की सामाजिक प्रश्टभूम होते हैं वे वहाँ सब सुईकार करें जो उन्हें विद्वाले द्वारा प्रदान किया जा सकता है तो प्रगति सील सिच्छा के प्रतिमान में बच्चों का सामाजी करन जिस परकार किया जा सकता है उससे क्या पेच्छा की जा सकती है तो आपका पहला option है वे समय नश्ट करने वाले सामाजिक आदतों प्रकति का त्याग करें तथा सीखें कि किस प्रकार अच्छी स्रिणिया पाई जा सकती ये नहीं होगा वे समय कार में सक्री भागदारिता का निर्वान करें जिससे की सामाजिक कौसल सीख सकें यहीं होगा आपका वाकि आपका जो सी option है तो बिना उठाय सामाज की नियम विनेमों का अनुपानर करें ये गलत है वह किसी प्रकार की सामाजिक प्रश्टबून होते हुई वे वह सामोहिक कारे में सक्री भागिदार्यता का निर्वाह करें, ताकि सामाजिक कौसल सीख सकें. अगला प्रस्ने, जब कभी दोयादों से अधिक वेक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभाविद करते हैं, तो वी एक सामाजिक समुह का निर्माड करते हैं यह कथन है आंचिक रूप से सत्य है कदाचित सत्य है या असत्य है तो यह कोश्चन जो है आपका कथन जो है यह सत्य होगा मुल्यों के वर्गी करण में सम्मिलित नहीं आध्यात्मिक मुल्य येन केन प्रकारण अगला प्रसने बच्चों के सामाजी विकास को प्रभावित करने वाला कारक है आर्थिक तत्तु सामाजिक परिविश जन तत्तु सारीरिक तत्तु या वनसान उगत तत्तु तो आपका आप्षन 20 होगा अगला है सामाजी करन के संदर में विद्याले के पास प्राया एक प्रच्चन पाठ चर्या विद्यमान रहती है जिसमें नहीं थे परिवारों के माध्यम से विद्यार्थियों का समझाता पोड़वा प्रतिरोदक सामाजी करन मुल्यों वा अवरतियों का सिच्चन वं माकलन बलात्मक अधिगम चिंतन वा समझ्चिय साथी एवं अध्यापक की अनुकरती द्वारा विशेश रूप से अपनाया जाने वाला विवहार या अंता क्रिया वा सामगरी द्वारा विद्याले में प्रस्तुत किये जाने वाले सामाजी भूमिकाउं से संबद और अवचार अंता क्रिया वा सामगरी द्वारा विद्याले में प्रस्तुत किये जाने वाले सामाजी भूमिकाउं के संबद अनुप्चारिक संकेत ठीक है डी आप्सन आपका सही होगा इसमें अगला प्रस्तुत सामाजी करण की प्रक्रिया में सामिल नहीं है मूली और विकास का अरजन अनुवानसिक संचरन एक संसकरत की दीतियों और मंदंडों की सीखना कौसल का अरजन तो इसमें कौन सा सामिल नहीं सामाजी करण की प्रसेस में तो आपका अनुवानसिक संचरन अगला प्रस्ने सिच्छको को या सलाह दी जाती है कि वे अपने सिच्छारतियों को सामूहिक गतिविदियों में सामिल करें क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अत्रिक्थ ये इसमें भी सहःता करते हैं किस चीज में सहःता करते हैं दिश्चिन्ता में मू लिद्वंद में या सेमाजी करण दंश तो tools helped आपका सी options को होगा क्य Sugsm Commissioner 425 आज की 45% यह सवाफ्थ होते हैं I think आपको अच्छा लगा होगा अगर आप मुझसे जुड़े रहेंगे तो CDP जो है वो आपकी अच्छी से तरीके से तयार होगी और अगर आप जुड़े रहेंगे तो मैं मानता हूँ आप एक्जाम में अच्छा करके आएंगे ठीक है तो मिलते हैं आपसे एकले वीडियो में थैंक यू फ्रेंड्स